दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हर एक कंप्यूटर यूजर के लिए ज़रूरी होता है एक कंप्यूटर या एक लैपटॉप, लेकिन उसे लेने में काफ़ी ज़्यादा टेंशन होती है कि कौन सा लैपटॉप ले या कौन सा कंप्यूटर ले जो कि हमारे लिए बेस्ट रहेगा। अब आज के इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे लैपटॉप दिखाने वाला हूं जो कि फेमस ब्रांड से बिलोंग करते हैं, जैसे Lenovo, Dell, HP, और साथ ही इनकी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपके काम के लिए बिल्कुल portable होने वाली है। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आप video editing करना चाह रहे हैं, आप coding करना चाह रहे हैं या फिर कोई भी चीज़ें हैं, तो उन सब के लिए इसका पैरामीटर बिल्कुल सही होने वाला है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जितने भी लैपटॉप्स मैं आपको शो करने वाला हूं वो सभी आठ जीबी रैम के साथ आपको देखने को मिलेंगे। आपको इसमें एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगी, साथ ही एंटी ग्लेयर का सपोर्ट देखेंगे आप इसमें, जो कि आपकी आंखों के लिए बेस्ट रहेगा। इसके साथ ही इन सभी लैपटॉप्स में जो सबसे मेन चीज है वो है S S D, solid state drive. आप सबको पता होगा अगर आपने पहले लैपटॉप यूज किया है तो SSD कितना इंपॉर्टेंट होता है। अगर हमारे पास वन टीबी की हार्ड डिस्क भी है लेकिन उसके बदले में अगर एक सौ अट्ठाईस जीबी की SSD है तो उसकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा बेटर होती है उस वन टीबी की एचडीडी से। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि जितने भी लैपटॉप्स मैं आपको शो करने वाला हूँ I am sure कि ये सभी लैपटॉप्स आपको पसंद आएंगे। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले लैपटॉप की, जो कि है Lenovo IdeaPad Slim 3। अगर हम बात करें इस लैपटॉप की तो ये 4 स्टार रेटिंग के साथ ऑन अमेजॉन अवेलेबल है और अगर इसके रियल प्राइस की बात करें तो वो 57,000 समथिंग है, लेकिन अभी ऑन एन ऑफर ये जो प्रोडक्ट है वो आपको मिल जाएगा छत्तीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए का, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको इंटेल का I three का प्रोसेसर देखने को मिलता है, वो भी टेंथ जनरेशन के साथ। इसके साथ ही हम यहाँ पे बात करें डिस्प्ले साइज की तो 15.6 इंचेस के आपको एक लार्ज डिस्प्ले यहाँ पे देखने को मिल जाती है। फुल एचडी डिस्प्ले है, वो भी एंटी ग्लेयर सपोर्ट के साथ। इसके अलावा यहाँ पे बात करते हैं रैम की, तो आपको आठ जीबी का रैम देखने को मिलता है और आपको यहाँ पे स्टोरेज की अगर हम बात करें तो दो सौ छप्पन जीबी का स्टोरेज देखने को मिलता है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं गाइस कि अगर आप कभी भी लैपटॉप ले रहे हो तो मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन होगा कि हमेशा SSD चूज करना। अगर आपने एचडीडी का लैपटॉप ले लिया और भले वो चालीस हजार का पचास हजार का है, लेकिन अगर आपको उसमें परफॉर्मेंस चाहिए तो आपको उसमें SSD बाद में अलग से लगवाना पड़ेगा, जो कि काफी कॉस्टली पड़ जाएगा। लगभग पांच से दस हजार का चार्ज आपको वहां अलग से भी करना पड़ेगा। तो इसलिए हमेशा ये देखो कि अगर आप नया लैपटॉप ले रहे हो तो उसमें SSD सपोर्ट आपको पहले से मिले, वो ज्यादा बेटर होता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको यूएचडी ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, विंडो 11 आपको इसमें इनबिल्ट मिलता है और एमएस ऑफिस 2021 देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एक और अच्छी बात जो मुझे इस लैपटॉप के साथ लगी कि इसमें आपको दो साल की वारंटी देखने को मिलती है, मतलब दो साल के लिए आप इसके साथ टेंशन फ्री हो जाते हो। तो ये काफी अच्छा प्लस पॉइंट मिला क्योंकि बाकी लैपटॉप्स में आपको एक साल की वारंटी देखने को मिलती है, बट यहाँ पे आपको दो साल की वारंटी देखने को मिल जाती है।
सो आई होप कि गाइज ये वाला जो प्रोडक्ट है वो आपको पसंद आया होगा। और सबसे अच्छी बात कि अगर आप ऑन अमेजॉन से अगर इसे मंगाते हो तो आपको यहाँ पे सेवन डेज का रिप्लेसमेंट मिलता है। इनकेस आपने लैपटॉप मंगाया, आपको दिक्कत लग रही है, नहीं पसंद आया, कोई दिक्कत है, तो आप बिना किसी टेंशन के उसे वापस कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट लैपटॉप की, जो कि है डेल ब्रांड की तरफ से। गाइज आप सबको पता है कि डेल अपनी हार्डवेयर क्वालिटी के लिए काफी ज्यादा फेमस है और one of the popular brand है लैपटॉप सीरीज में। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इस लैपटॉप मॉडल की तो ये है डेल न्यू वॉस्ट्रो 3405 लैपटॉप। यहाँ पे आपको AMD का प्रोसेसर देखने को मिलता है, वो भी Ryzen 3 3250U support के साथ। इसके साथ अगर हम इसके डिस्प्ले साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको 14 इंचेस के डिस्प्ले मिलती है, जो कि फुल एच डी डिस्प्ले होती है। साथ ही यहाँ पे आठ जीबी की रैम सपोर्ट आपको देखने को मिलेगी। और अगर हम लास्ट लैपटॉप से कंपेयर करें तो उसमें आपने देखा था कि उसमें जो स्टोरेज था वो दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी था, लेकिन अगर हम इस लैपटॉप की बात करें तो यहाँ पे आपको पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी देखने को मिलती है, जो कि डबल है। तो ये काफी अच्छी बात है। इसके साथ जो सेम कॉन्फ़िगरेशन थी विंडो 11 उसमें भी था, इसमें भी है। एम एस ऑफिस 21 आपको इसमें भी देखने को मिल जाता है और रेडियन ग्राफिक्स का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके साथ ही अगर इस प्रोडक्ट की रियल प्राइस की बात करें तो वो है पचास हजार रुपए, लेकिन अभी ऑन एन ऑफर ये प्रोडक्ट आपको थर्टी एट थाउजेंड रुपीज के एवरेज में मिल जाता है। तो ग्यारह हजार पांच सौ रुपए का डिस्काउंट आपको इसके साथ मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आपको एक साल की वारंटी मिलती है और सेवन डेज का रिप्लेसमेंट, जो कि अमेजॉन की तरफ से बहुत ही अच्छी चीज लगती है मुझे। तो सेवन डेज का रिप्लेसमेंट और वन ईयर की वारंटी आपको इस प्रोडक्ट में देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट लैपटॉप के, जो कि है रेडमी की तरफ से रेडमी बुक 15। और यहाँ पे हम बात करें तो आपको i3 का प्रोसेसर देखने को मिलता है, वो भी 11 जनरेशन। तो अगर हम पिछले से कंपेयर करें तो वो 10 जनरेशन था, बट यहाँ पे आपको 11 जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही हम बात करें तो आठ जीबी की रैम और दो सौ छप्पन जीबी की स्टोरेज आपको मिलती है। साथ ही यहाँ पे विंडो 10 होम आपको इंस्टॉल मिलेगा इसमें और 15.6 इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि एक लार्ज डिस्प्ले। साथ ही जो इसमें डिस्प्ले है वो एंटी ग्लेयर सपोर्ट के साथ है। एंटी ग्लेयर मैं आपको बता दूं कि आपकी आंखों के लिए बेस्ट होता है। कहने का मतलब जो आप लैपटॉप या टीवी यूज करते हो तो उसकी जो स्क्रीन है उससे जो रेज निकल रही है वो आपको एंटी ग्लेयर की वजह से उससे बचाती है। तो ये एक अच्छी बात है कि आपको आज के लैपटॉप्स में एंटी ग्लेयर का सपोर्ट देखने को मिलता है। साथ ही अगर हम इसके रियल प्राइस की बात करें तो वो है फिफ्टी टू थाउजेंड अप्रॉक्स, लेकिन अभी ऑन एन ऑफर आपको मिल जाता है thirty six thousand nine hundred ninety nine का। पंद्रह हजार रुपए का बेनिफिट आपको अभी इस लैपटॉप के साथ मिल सकता है। साथ ही अगर आप इस लैपटॉप का अपीयरेंस देखो तो आई थिंक वो भी आपको काफी ज्यादा पसंद आ रहा होगा। जो लुक इसका दिया हुआ है वो सच में बहुत ही ज्यादा अच्छा है। इसके साथ ही आपको इस लैपटॉप के साथ भी एक साल की वारंटी मिल जाती है और सेवन डेज का रिप्लेसमेंट मिल जाता है। सो आई होप कि ये भी प्रोडक्ट आपको पसंद आया होगा। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट और लास्ट लैपटॉप की। एंड आई थिंक कि जितने भी लैपटॉप्स मैंने आपको दिखाए उन सब में सबसे ज्यादा बेस्ट लैपटॉप है ये। अब क्यों मैं आपको बताता हूँ। देखो सबसे पहले तो हम बात करते हैं one of the famous brand से है एचपी।
इसके साथ ही यहाँ पे हम बात करें AMD प्रोसेसर आपको मिल जाता है, जो कि गेमिंग वगैरह के लिए काफी ज्यादा फेमस है। साथ ही आपको राइजन 3 का प्रोसेसर यहाँ पे मिलता है, जो कि है five three zero zero U. Fifteen point six inches की हाई डिस्प्ले मिल जाती है आपको यहाँ पे, पूरी फुल एच डी डिस्प्ले, और आपको आठ जीबी का रैम का सपोर्ट मिलता है। साथ ही पाँच सौ बारह जीबी की SSD देखने को मिलती है। लास्ट से भी कंपेयर करें तो उसमें दो सौ छप्पन जीबी था, बट इसमें पाँच सौ बारह जीबी की SSD आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही इसमें आपको एंटी ग्लेयर का सपोर्ट मिलता है, जो कि आपकी आंखों के लिए बेस्ट है, मैंने अभी आपको बताया था। इसके साथ ही आपको यहाँ पे रेडियन ग्राफिक्स मिल जाते हैं, विंडो 11 का सपोर्ट मिलता है, Alexa, dual speaker, MS Office, ये सभी चीजें आपको इसके साथ मिल जाता है। साथ ही इसके साथ हम बात करें जो इसका कलर कॉम्बिनेशन है वो भी आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। सो कुल मिला के गाइस ये लैपटॉप I am sure कि आपको बहुत पसंद आया होगा। इसके साथ इस पे भी ऑफर है और आपको ये जो प्रोडक्ट है वो 41,000 के अप्रॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पे 1 ईयर की वारंटी मिलती है और 7 डेज का रिप्लेसमेंट मिलता है। इसके साथ ही अगर आपको इसमें कुछ चेंजेस चाहिए, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको यहाँ पे पाँच सौ बारह जीबी SSD के साथ मिल रहा है, इसके अलावा दो सौ छप्पन जीबी SSD के साथ और वन टीबी एच डी डी के साथ अगर आप इसे लेते हो तो वो भी आपको यहाँ पे प्लस पॉइंट मिल जाता है। कहने का मतलब जैसे अगर हमें विंडो चलानी है या फिर हमारे जो एप्लीकेशन है वो लोड कराने हैं, तो उसके लिए आपके लिए दो सौ छप्पन जीबी SSD बहुत है और वन टीबी की एच डी डी यानी स्टोरेज आपको बहुत ज़्यादा करना है, म्यूजिक, वीडियोस, गाने या कोई भी आपका डेटा है तो वो चीज़ें रखने के लिए आपको स्टोरेज भी चाहिए। तो ये प्लस पॉइंट है कि आपको एक टीबी एच डी डी मिल जाएगी और दो सौ छप्पन जीबी की SSD, और वो सिर्फ चालीस हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा प्लस पॉइंट है, स्टोरेज का स्टोरेज और परफॉर्मेंस की परफॉर्मेंस। तो ये प्लस पॉइंट आपको इसके साथ देखने को मिल जाता है। सो आई होप कि गाइस जितने भी प्रोडक्ट मैंने आपको शो किए हैं वो आपको पसंद आए होंगे। इन सभी लैपटॉप्स में से आपको कौन सा लैपटॉप ज्यादा पसंद आया ये प्लीज नीचे कमेंट करके बताना। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देना। Thank you.